तो नमस्कार साथियों, स्वागत है आज की एक नई न्यूज़ के, जो है बीबीसी ने छापा इसको कि इजरायल इजरायल खुफिया एजेंसी Mosad ने ईरान में किस हद तक घुसपैठ कर ली है, आइए हम देखते हैं। तो खबर इस प्रकार छपी है कि नवंबर 2020 में ईरान में सबसे नामचीन परमाणु वैज्ञानिक मोहसिन फ़खरीज़ादेह का काफिला आग की लपटों से घिर गया। थोड़ी देर में उनकी मौत हो गई। उन पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सहारे रिमोट से मशीन गन चलाई गई थी। किसी गतिशील लक्ष्य पर इस तरह से सर्जिकल अटैक के लिए ग्राउंड पर रियल इंटेलिजेंस की ज़रूरत होती है, खासकर तब जब आप नागरिकों को पहुंचाए बिना किसी खास शख्स को निशाना बनाते हैं। फ़खरीज़ादेह की मौत के बाद ईरान के खुफिया विभाग के मंत्री महमूद अलावी का बयान आया। इसमें कहा गया कि उन्होंने सुरक्षा बलों को दो महीने पहले ही इस तरह के हमले की चेतावनी दे दी थी। अलावी ने दावा किया कि जिस जगह पर उन्होंने फ़खरीज़ादेह को निशाना बनाया जाने की चेतावनी दी थी, ठीक उसी जगह पर हमला हुआ। अलावी ने बताया कि जिस शख्स ने इस हत्याकांड को अंजाम दिया था वह ईरान की सेना से जुड़ा था। उन्होंने कहा कि हम अपनी सेना पर इंटेलिजेंस ऑपरेशन को अंजाम नहीं दे सकते। हालाँकि उन्होंने इशारे में यह भी बता दिया कि साजिशों को अंजाम देने वाला the Islamic Revolutionary Guard IRGC का ही सदस्य था। ईरान यह सबसे एलीट मिलिट्री यूनिट है। अगर फ़खरी फ़खरीज़ादेह के हमले <coughs> हमला हुआ तो माना जाता है कि हमलावर आईआरजीसी में इतने बड़े ओहदे पर होगा कि खुफिया चेतावनी को नज़रअंदाज करके उसने हमले की तारीख, वक्त और जगह तय कर ली होगी। मोहसिन फ़खरीज़ादेह भी आईआरजीसी के सदस्य थे। क्या ईरान के कमांडर दूसरे देशों के लिए जासूसी करते हैं? तेहरान की इविन जेल के सिक्योरिटी गार्ड के सूत्रों के मुताबिक आईआरजीसी के कई बड़े कमांडरों को यहाँ रखा गया है। इन पर दूसरे देशों की जासूसी के आरोप है। ईरानी सरकार ने इनके नाम और ओहदा नहीं बताया।
इससे ईरानी रिवॉल्यूशनरी गार्ड की प्रतिष्ठा धूमिल हो सकती है। आईआरजीसी कुद्स फोर्स विदेशी ऑपरेशन यूनिट के पूर्व खुफिया अधिकारी ने बीबीसी से कहा कि विदेशी एजेंसियों ने कई ईरानी राजदूतों और आईआरजीसी कमांडरों के खिलाफ सबूत जुटाए हैं। इन लोगों से ताल्लुकात से जुड़े सबूत भी जुटाए हैं। हालाँकि विदेश जासूसी एजेंसियाँ इन पर दबाव ना बना सके। जब Mosad ने ईरान के परमाणु दस्तावेज़ चुरा लिए। 2018 जनवरी की एक रात राजधानी तेहरान से 20 किलोमीटर दूर औद्योगिक ज़िले की एक स्टोर में फैसिलिटी में लगभग एक दर्जन लोग घुस गए और वहाँ बत्तीस अलमारियाँ थी, लेकिन वे जानते थे कि सबसे कीमती चीज़ कहाँ रखी है। उन्होंने सात घंटे से भी कम समय में उनमें से सत्ताईस अलमारियों के ताले गला दिए। उन्होंने वहाँ छुपे कर रखे आधा टन परमाणु दस्तावेज़ चुरा लिए और उन लोगों ने वहाँ कोई निशान नहीं छोड़ा। ईरान के इतिहास में अब तक ये सबसे बड़ी चोरी मानी जाती है। हालाँकि अधिकारियों ने इस मामले पर चुप्पी साध ली थी। तीन महीने बाद वहाँ से 2000 किलोमीटर दूर ईरान की राजधानी मतलब इसराइल की राजधानी तेल अवीव में चुराए गए दस्तावेज़ प्रकट हुए। तत्कालीन इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने उन चुराए हुए दस्तावेज़ों को दिखाते हुए कहा कि यह इजरायली खुफिया एजेंसी Mosad का ऑपरेशन था। ईरानी अधिकारियों ने उस वक्त दस्तावेज़ों को नकली करार दिया था। उनका कहना था कि ईरान से किसी दस्तावेज़ की चोरी नहीं हुई है। ईरान के राष्ट्रपति <coughs> हसन रूहानी ने अगस्त 2021 में अपने कार्यकाल के आखिरी दिन यह माना कि इसराइल ने उनके देश के परमाणु दस्तावेज़ चुराए हैं। उन्होंने तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को इसके सबूत दिए। 2018 में बेंजामिन नेतन्याहू ने खास तौर पर बुलाई गई एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इन दस्तावेज़ों को दिखाया। उन्होंने इसमें ईरान के अघोषित परमाणु कार्यक्रम में मोहसिन फ़खरीज़ादेह की भूमिका का ज़िक्र किया। नेतन्याहू ने इस कॉन्फ्रेंस में कहा कि क्या आपको मोहसिन फ़खरीज़ादेह का नाम याद है? इससे ठीक दो साल बाद फ़खरीज़ादेह की <coughs> हत्या कर दी गई। पिछले दो दशकों के दौरान ईरान के कई नामचीन परमाणु वैज्ञानिकों का कत्ल हो चुका है। ईरान के परमाणु और सैन्य प्रतिष्ठानों पर तोड़फोड़ की कई कार्रवाई हो चुकी है, लेकिन अब तक ईरानी सुरक्षा बल इस तरह के हमलों और साजिशों को रोकने में नाकाम हुए हैं।
2013 में जब ईरानी राष्ट्रपति महमूद अहमदीनेजाद के कार्यकाल का आखिरी दिन था <coughs> तो अफवाह फैली। कहा जाता है कि मोसाद के लिए जासूसी के आरोपों में आईआरजीसी कमांडरों के खुफिया अधिकारियों और तकरीर करने वाले मौलानाओं को पकड़ा गया है। हालाँकि आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि कभी नहीं हो सकी। आरोपियों ने एक ईरान के खुफिया विभाग में इजरायली विरोधी गतिविधियों के प्रभारी थे। ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर्ट में चुपचाप उन पर मुकदमा चला और बाहर इसका कोई जिक्र किए बिना उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया। पिछले साल अहमदीनेजाद ने यह स्वीकार किया कि मोसाद ने उनके खुफिया विभाग से जुड़े मंत्रालय में घुसपैठ कर ली थी। उन्होंने यह भी कहा कि यह कोई सामान्य बात थी कि इजरायली जासूसों को काबू करने के लिए उनकी कार्रवाई को रोकने के लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार खुद इजरायली एजेंट बन गए।